हेलो फ्रेंड मेरा चैनल में आप लोग को स्वागत है आज मैं आप लोग को स्लीप कटिन सिखाऊंगी तो यहां पे मैं स्लीप की लंबाई में दो इंच प्लस कर ली हूँ और यहां जितना आपको गोल लाई चाहिए मोहरी के उतना आप ले लिजे तो यहां मेरा 9 इंच है तो मैं साथ 4 इंच पे गोलाई ली हूँ ठीक है उसमें मैं 1.5 इंच प्लस करके आगे एक और मार्क लगाऊंगी इस तरह से लगा लेना है आपको फ्रेंड उसके बाद में देखिए 9 इंच मैं चवलाई रखी हूँ इस तरह से आपको रखना है और साइड से आपको 3 थोरा 19 इंच आ सकता है तो आप इस तरह से मेजरमेंट करके फिता से देख लेना क्यूंकि मैं 14 सिंच का चेस्ट के लिए मैं यह कटिन कर रही हूँ तो मेरा 14 सिंच आ रहा है यहां से और डेरिंज मार्जिंग भी है साथ में तो फ्रेंड यहां पर मैं एक निसान और दे द इसको नहीं कट करना है बस बाहर वाला कट करना है आपको तो यहां पर जैसे ड्रोइंग किया हुए बिल्कुल वैसे ही कट कर लेना आप लोग मेरे चैनल पर नहीं आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब कर लिजिएगा अगर वीडियो थोरा भी पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा अगर आप लोग यहां तक पहुंच गए हैं तो फ्लीज में वीडियो का सेयर भी कर दीजिएगा तो यह स्लीप की कटीन हो चुकी है अब यह जोइंट वाली भी एरिया को कट कर देना है तो यह जोइंट कट कर दी हूं फ्रेंट यहां फ्रासा छोटा सा कट लगाना होता है सेंटर में और यहां पे जो सिलाई की मार्क होती है तो इस दोनों जगह में छोटा-छोटा कट जरूर लगाना फ्रेंट अब हम आर्म होल की फ्रंट साइड में दो पीश उठाएंगे और इसमें मार्क लगाएंगे हाफ इंच का इस इस तरह से बिल्कुर गुलाई की जैसे ही लगाएंगे और इसको कट कर देना क्यूंकि यह आर्म होल जोलना दे इसलिए कटिन होती है तो देखिए फ्रेंट दो मैं कट की हूं दो छोड़ दी हूं इस तरह से स्लीप की कटिन होती है फ्रेंट तो उमीद करती हूं आज कि आपको थीरी कोटर वाजू कटिन आगाई हो गया वाजू उसी को बोलते हैं स्लीप को कटिन को प्रेंट इहां पर मैं देखिए कुर्ती कटिन करके पहले से रखिए उपर से सोल्डर जब फोल्ड करूंगी और यहां से जोइन करूंगी आर्म होल में तो दम परफेक्ट आ फ्रेगा यहां देख सकते हो मैं यहां पर दाग लगा के आपको दिखा रही हूँ तो यह कुर्विका आर्म होल आर्म होल से आप मिलके सब्सक्वराइब तो स्केर इसाना तरीक시 से बाजू कटिन सिखाई हो तो फ्रेंड यहां पर बाजू की कटिन आप लोग को आया की नहीं आया कमेंट करके जरूर बताना और मेरा तरीका कैसा लगा फ्रेंड तो में अगली वीडियो में बाय बाय खुदा हाफीज अब तक इंजोई की दिए